नमस्कार, आप देख रहे हैं the netizen news. मैं हूं आपके साथ पूजा। ये रुक करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर।
इंदौर में बढ़ते कोरोना को लेकर आज रात 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक कर्फ्यू लगा दिया गया है, जिसको लेकर आईजी हरिनारायण चारी मिश्र ने मीडिया से चर्चा करते हुए बताया है कि इस प्रतिबंध में राशन की दुकान, दवाई की दुकान व आवश्यक चीजों को छोड़कर बाकी सब प्रतिबंधित रहेगा, जिसमें बस स्टैंड, रेलवे व एयरपोर्ट जैसी चीजें मुक्त रहेंगी, जिसमें आम जनता को परेशानी ना हो सके। साथ ही साथ मास्क ना पहनने वालों पर दो सौ रुपए का जुर्माना भी लगाया जाएगा। वहीं आईजी ने इंदौर शहर में होने वाले आयोजन को लेकर कहा है कि आयोजन में निर्धारित लोगों को ही बुलाया जाएगा और शादी समारोह में दोनों पक्षों की 200 की संख्या निर्धारित की गई है और बारातियों की संख्या 50 की गई है और किसी भी प्रकार की सभाओं पर प्रतिबंध रहेगा। जहां कोरोना के पालन व मापदंडों को लेकर के नियम बनाए गए हैं, उसका पालन करना अनिवार्य रहेगा। वहीं आईजी ने बताया है कि जो बॉर्डरिंग इलाके हैं, जैसे कि महाराष्ट्र व गुजरात से लगी सीमा, बुरहानपुर, बड़वानी, खरगोन से आने वाले यात्रियों की व बस यात्रियों को कोरोना परीक्षण किया जाएगा ताकि कोरोना संक्रमण न फैल सके।
कि कोरोना की चुनौती को देखते हुए दस बजे से छः बजे के बीच में आवश्यक प्रतिबंध लागू किए गए हैं। इन प्रतिबंधों में सिर्फ दवा की दुकान, राशन की जो जरूरी दुकानें, उनको छोड़ करके जो आवश्यक सेवाएं हैं, बाकी चीज़ें प्रतिबंधित रहेंगी। सामान्य तौर पे bus stand, railway station, airport जैसी चीज़ें मुक्त रहेंगी इससे, ताकि आम व्यक्ति को परेशानी न हो। साथ ही साथ मास्क न पहनने पर दो सौ रुपये का जुर्माना भी अब लगाया जाएगा। साथ ही साथ जो आयोजन होंगे, आयोजन के लिए तय है कि जो भी भवन की निर्धारित क्षमता होगी उसके पचास प्रतिशत से ज़्यादा लोगों को उस भवन में कार्यक्रम में नहीं बुलाया जाएगा। साथ ही साथ बारात या विभिन्न तरीके के जो जो शादी समारोह हैं, जो हाल फिलहाल में विभिन्न तरह के जो मांगलिक कार्यक्रम या सभा और विभिन्न तरह के जो संगोष्ठियाँ होती हैं, उन पर भी प्रतिबंध रहेगा। मुख्य तौर पर प्रतिबंध भीड़ को लेकर के, कोरोना के जो मापदंड हैं, मानक हैं, उनको पालन करने को लेकर के और संख्या को लेकर के रहेगा। जैसे कि शादियों में संख्या दोनों पक्षों को मिलाकर के 200 तक सीमित की गई है। बारात में जाने के लिए संख्या बारात में 50 तक सीमित की गई है। इस तरह विभिन्न तरह के आयोजनों में, विभिन्न तरह के कार्यक्रमों में यह संख्या सीमित करने के साथ साथ मास्क की अनिवार्यता को भी आज से लागू किया गया है।
फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। लगातार खबरों के लिए आप देखते रहिए the netizen news. नमस्कार।